अगर तुम मेरा चैनल बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हो और तुम मेरा यूट्यूब का इतिहास उठा के देखोगे तो तुम एक बात गौर करोगे, मैं मरीन के ऊपर वीडियोस बहुत कम बनाता हूँ। यूट्यूब पे मेरे गिन चुन के ही मरीन ऑफिसर्स के ऊपर वीडियोस हैं। हाँ, वर्ल्ड गवर्नमेंट के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, थ्योरीज बना चुका हूँ, बहुत सारे मिस्ट्रीज के ऊपर वीडियोस बना चुका हूँ, चैप्टर के ऊपर तो आता ही आता है, लेकिन मरीन ऑफिसर्स के ऊपर कम ही बनाता हूँ। तो यार देखो, मरीन में मेरा जो one of my favourite character है मंकी डी Garp, इससे मैं शुरुआत करता हूँ और आने वाले टाइम पे तुमको और भी ज्यादा मरीन्स को लेकर के वीडियोस देखने को मिलेंगी। और जो थ्योरी लवर्स है, चिंता मत करो यार, थ्योरी पे काम चल रहा है। इस बार वाला जो वीडियो है, आई I mean mean, जो थ्योरी है वो होने वाला है डॉक्टर वेगापंक पे, जिसके लिए मुझे बहुत टाइम से यार कहा जा रहा था। खैर आखिरकार उस थ्योरी पे काम करना मैंने स्टार्ट कर दिया, तो वो थ्योरी तुमको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। खैर बात करते हैं hero of the marine Monkey D Garp की। ये जो कैरेक्टर है ना भाई साहब, ये अपने चौड़ में रहता है। अब देखो यार, Garp जैसा भी हो, जितना भी तुम इससे प्यार करो, लेकिन एक बात मैं तुमको बता दूं, ये वर्ल्ड गवर्नमेंट का वफादार है, ये अपने फर्ज को निभाएगा ही। अगर तुम इसका शिप भी देखोगे तो भाई डॉग वाला है, और ये जब एंट्री लिया था पहली बार हमें दिखाया गया था तो वो डॉग वाला ही मास्क टाइप पहना हुआ था। अब देखो Garp को एक मैं ऐसे कैरेक्टर के रूप में कहूँ ना, या फिर एक ऐसे कुत्ते के रूप में कहूँ जो अपने मालिक को पसंद नहीं करता, लेकिन फिर भी कुत्ता वफादार होता है, तो हाँ ये भी वफादार है, चाहे उसके लिए अपने फैमिली मेंबर्स के खिलाफ ही क्यों ना लड़ना पड़ जाए। वैसे यहाँ पे Garp के फैन बहुत ज्यादा भड़क जाएंगे, मुझे पता है, लेकिन Garp का इतिहास जरा हम देखते हैं। Garp को पता है सेलेस्टियल ड्रैगन चूतिया है, लेकिन फिर भी वो उसका काम है तो वो करेगा। गॉड वैली इंसिडेंट हर किसी को पता है, ये वहां रॉजर के साथ मिलके फाइट किया था। क्यों? सेलेस्टियल ड्रैगन इन्वॉल्व थे इसलिए, वरना बाहर में जाए। वैसे ये बंदा नहीं चाहता कि सेलेस्टियल ड्रैगन को सर्व करे, और इस वजह से उसको बहुत बार यार एडमिरल का पोस्ट जब मिला है उसको वो ठुकरा देता है, क्योंकि अगर कभी भी सेलेस्टियल ड्रैगन को कुछ भी हमला होता है, कुछ भी लफड़ा होता है, भाई एडमिरल वहां आता ही आता है। जैसे सेवन डी में जब लूफी ने कूटा था चार्लोस को, किजारू आ गया था। पर वहीं अगर मैं बात करूं वाइस एडमिरल Garp की, अगर ये एडमिरल का पोस्ट ले लेता है, भाई देखो बोला तो मैंने वफादार है ये बंदा, तो हाँ एडमिरल बनेगा तो इसको करना पड़ेगा। अब हाँ, और एक बात जरा तुम गौर करना, Garp का एज बहुत ज्यादा हो चुका है, इतने उम्र में यार बंदे रिटायर हो जाते हैं। सेनगोकू को देखो, जो उसी के साथ लगभग सेम उम्र का बंदा है, उसको रिटायर कर दिया, लेकिन Garp को नहीं भाई, तुम नौकरी करते रहोगे। Because मुझे जहां तक लगता है वर्ल्ड गवर्नमेंट को चिंता है न्यू एरा को लेकर के, और उन्हें ये बात जरूर पता होगा यार 800 साल बाद जॉय बॉय रिटर्न करेगा, चाहे वो कितना ही ट्राई कर ले, जो कि अब कर चुका है। और ये लोग जानते हैं लफड़ा होगा, वर्ल्ड को हम हर वक्त बैलेंस करके नहीं रख सकते, और इसी वजह से इन्हें ये बात अच्छे से पता है कि हम Garp को रिटायर भी नहीं कर सकते। जरा तुम वो ही गौर करो, ये बंदा नोबल्स को मुंह पे भाई बक देता है, लेकिन फिर भी इसको कुछ नहीं करते हैं। और हाँ, ये एडमिरल तो नहीं बनना चाहता, एडमिरल अगर ये बन गया तो फ्लीट एडमिरल भी ये बन जाएगा। Because जब Garp यंग था भाई, वो किसी पायरेट के लिए नर्क से कम नहीं था। आकाइनो की क्या बात करते हो यार, अगर Garp एडमिरल का पोस्ट ले लेना तो उसके बाद उसको फ्लीट एडमिरल बनने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब हाँ, मुझे वो बात नहीं पता कि ये सेनगोकू जितना दिमागदार है कि नहीं, वॉर को लेकर टैक्टिक्स बना सकता है कि नहीं, प्लानिंग कर सकता है कि नहीं, लेकिन भाई Garp का नाम ही काफी है सामने वाले पे खौफ भरने के लिए। वैसे ये कैरेक्टर अभी के टाइम पे बूढ़ा हो चुका है, लेकिन अभी भी ये बंदा ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग है यार। रॉजर व्हाइट बियर्ड को तुम लोग जैसा समझते हो एकदम उसी के लेवल का। वैसे बहुत सारे लोग यार रॉजर को सबसे ज्यादा स्ट्रांग मानते हैं, लेकिन वो बस एक र्यूमर जैसा है, क्योंकि हम सबको पता है one piece के हिसाब से जो हमें मांगा में बताया गया है, Roger, Garp and Whitebeard का जो पावर लेवल है वो सेम है। एंड बात करूं एज my opinion, उन लोगों से ज्यादा अगर कोई वन बी वन में स्ट्रांग था तो वो रॉक्स डी ज़ेबेक था। अब हाँ, मुझे गोरोसे का पावर लेवल नहीं पता और ईमू का पावर नहीं पता, तो मैं उस बारे में ज्यादा कुछ कह नहीं सकता, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ भाई कि ये तीन कैरेक्टर भाई मॉन्स्टर है। ये बंदा बूढ़ा होने के बावजूद कितना ज्यादा स्ट्रांग है, इसका अंदाजा हमें मरीन फोर्ड में ही लग गया था जब इसने नीले मोर को एक मुक्का मारा और फिर वो भाई पूरा फाइट खत्म होने के बाद भी सोच ले मरीन फोर्ड खत्म हो गया, एस व्हाइट बियर्ड का फ्यूनरल चल रहा है, उसमें अपना सर में पट्टी बांध के घूम रहा है। देख रहे हो बुढ़े की ताकत। वैसे आओकी जी एडमिरल बन के रिटायर होके ब्लैक बियर्ड के क्रू को ज्वाइन कर चुका है, पर फिर भी वो Garp का फैन है। और Garp का फैन ये हो भी क्यों ना भाई, खुद जब सेनगोकू ने कहा है इसके मतलब अचीवमेंट्स ही इतने ज्यादा है भाई, वर्ल्ड गवर्नमेंट इसको निकाल नहीं सकती। सिर्फ रॉक्स पायरेट को कूटना ये अलग बात है, because हम सबको पता है वहां पे अकेले Garp ने कुछ नहीं उखाड़ा था, Garp रॉजर दोनों ने मिलके उखाड़ा था, और वो भी किस प्रकार से उखाड़ पाए थे या फिर कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन और आया था, क्या चीज हुआ था इसका बारे में हमें कुछ भी नहीं पता है भाई। Garp उस बारे में बात क्यों नहीं करता ये तक हमें नहीं पता। वैसे जब फाइनल सागा के अंदर हमें गॉड वाले इंसिडेंट को कवर किया जाएगा उस वक्त हमें अच्छे से पता चल जाएगा कि आखिर वहां पे लफड़ा क्या था। वैसे मुझे जहां तक लगता है Garp को शायद उस वक्त पता चला होगा सेलेस्टियल ड्रैगन का करतूत के बारे में, और उसके बाद से वो उन्हें हेट करना शायद चालू किया होगा। खैर ये बस मेरा प्रेडिक्शन है, ये इसको तुम लोग कंफर्म मत मान लेना। अब हम लोग बात करते हैं Garp फाइनल सागा में जो फाइनल वॉर होगा उसमें किधर से फाइट करता हुआ नजर आएगा, क्या वो वर्ल्ड गवर्नमेंट के साइड से लड़ेगा या फिर लूफी के साइड से लड़ेगा। देखो यार, मरीन के जितने भी मैंने ऑफिसर्स देखे हैं उनकी एक सोच है कि भाई वर्ल्ड नोबल्स ने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है, वो यहाँ के गॉड्स हैं, ये लोग जो चाहे वो कर सकते हैं। अब क्या उन्हें 800 साल पुराना वॉइड सेंचुरी का इतिहास पता है? ये मुझे नहीं लगता कि इनको पता होगा। हाँ, सेलेस्टियल ड्रैगन की करतूतें जरूर पता होंगी, लेकिन उस बारे में नहीं पता होगा। बात करूं Garp की तो मुझे नहीं लगता कि इसको भी उतना कुछ पता होगा, इसका भी वही सेम सीन होगा। हाँ वो बात अलग है ये वर्ल्ड नोबल्स को पसंद नहीं करता, लेकिन वो भी अंदर ही अंदर शायद ये एक्सेप्ट कर बैठा है कि वर्ल्ड नोबल्स ने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है, तो यार ये यहाँ के गॉड है और भले ही मुझे नहीं पसंद पर क्या कर सकते हैं। और हो सकता है जब वॉर स्टार्ट होने वाला होगा या फिर हो सकता है हमें लूफी और Garp का कन्वर्सेशन दिखाया जाए जहां पर लूफी Garp को ये बता रहा होगा शायद कि ऐसा नहीं है दद्दू, कुछ और सीन है। जब वो one piece को खोज लेगा, ट्रू हिस्ट्री को जान जाएगा, तो हो सकता है Garp लूफी के साइड से फाइट करे और ये सबसे ज्यादा नुकसान देगा। और शायद ऐसा भी हो सकता है Garp और लूफी का कन्वर्सेशन हो ना और यहाँ पे वॉर चल रहा हो इन दोनों के बीच में और Garp ये रियलाइज करे भले ही इन वर्ल्ड नोवेल्स ने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है लेकिन ये लोग गलत है, और फिर वो अचानक से इनके साइड से लड़े। पर ये एक तरह से Garp के कैरेक्टर को ऐसा दिखा दिया जाएगा कि ये अपने मालिक को धोखा दे रहा है, I don't know. पर यहाँ पे एक और सिचुएशन भी निकल सकता है, हो सकता है ओडा Garp को एज ए साइड रख दे, Garp पूरे फाइट के दौरान ही दूर रहे और वो कहीं साइड वाली चीजों पे ध्यान दे जैसे वो हर बार करता है, मुझे इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है इस तरह से। या फिर ऐसा भी हो सकता है ओडा हमें जो है Garp के पावर को छिपा के रख रहे हैं क्योंकि फ्यूचर में हमें Garp जो ओल्ड वाला Garp है उसका किसी ऐसे कैरेक्टर के साथ फाइट है जिसके बारे में हम लोग अभी बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं। वैसे ओल्ड Garp कितना स्ट्रॉन्ग है, मुझे जहां तक लगता है ये ओल्ड Garp ना बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि मैं हमेशा यार रैली के उन ज्ञान की बातों को जरा गौर करता हूँ। रैली ने कहा था कि भाई जितना तुम स्ट्रॉन्ग हाकी यूजर के साथ फाइट करते हो तुम्हारा हाकी उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते जाता है। और Garp कितनों के साथ लड़ा है मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है, और भले ही वो ओल्ड हो चुका है, हो सकता है उसके रिफ्लेक्सेस थोड़े कम हो गए होंगे, लेकिन यार हाकी वीक होना ऐसा कहीं पे नहीं लिखा है। तो यह अभी के टाइम पे Garp हाकी के मामले में तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब उसके पास कॉन्करर हाकी है कि नहीं ये one piece में अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है। उसके बेटे और उसके पोते के पास है, लेकिन इसके पास I don't know. वैसे होना तो चाहिए इसके पास कॉन्करर हाकी, क्योंकि ये जिस तरह का बंदा है और जिस तरह से इसके राइवल्स रहे हैं। अब अगर ये बंदा बिना कॉन्करर हाकी के रॉजर और वाइट बियर्ड को टक्कर देता था तो भाई मानने वाली बात है कि ये बंदा सच में यार कुछ खास है। प्लस हमें अभी तक one piece का पावर सिस्टम ठीक से शायद इंट्रोड्यूस ही नहीं किया गया, ऐसा भी हो सकता है। वैसे देखो मैं Garp को लेकर के और भी ज्यादा बात करना चाहता था, लेकिन मैं ज्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचना चाहता। और हाँ, थ्योरी वीडियो बहुत जल्द तुमको देखने को मिलेगा, प्लस मांगा चैप्टर के स्पॉइलर भी आएगा, तो उसके लिए भी मैं बेताब हूँ। कल देखते हैं स्पॉइलर आने वाला है, शायद स्पॉइलर को भी रीड करके देखते हैं क्या आता है। और तुम सबका क्या मानना है Garp के कैरेक्टर को लेकर के, Garp के पावर को लेकर, तुम सब अपने कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। और हाँ, वीडियो पसंद आया लाइक मारना मत भूलना। इस चैनल पर नया आ गए हो और इस चैनल में one piece रिलेटेड वीडियोस अगर तुम ऐसे देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना मत भूलना। और हाँ, नेक्स्ट मैं कौन से मरीन कैरेक्टर के ऊपर बात करूं वो भी कमेंट बॉक्स में बताओ। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।